हाय गाइस, तो ये मैं बनाने जा रही हूँ तड़ाकेदार मटर और आलू की टेस्टी सब्जी, जो कि रेस्टोरेंट में भी नहीं ऐसी खाई होगी। तो देखिए, राइस और चपाती से मज़ेदार खाने के लिए रेसिपी मैंने की है तैयार। तो आप भी तैयार हो जाएं खाने और बनाने के लिए। तो ये मैंने एक कप मटर छील के और वॉश करके तैयार कर ली है और ये मैं रखूँगी फ्राईदान में बॉल करने के लिए, क्योंकि थोड़ी है तो मैं फ्राईदान में ही बॉल कर लेते हैं। तो ये मैंने इसमें मटर डाल दी है और आधी गिलास, आधा गिलास पानी ऐड करेंगे। तो पानी मैंने ऐड कर दिया है और इसे ढक के मीडियम फ्लेम पे गैस को कर देंगे और दो तीन मिनट के लिए बॉल कर लेंगे। ज़्यादा बॉल नहीं करेंगे तो वैसी पिचक सी जाती है और ज़्यादा बॉल हो जाती है तो पता नहीं कैसी लगती है, अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पे मेरी मटर बॉल हो गई है, तो इसे मैंने तब तक के लिए रख दिया है। ये मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू तैयार कर लिए हैं, पतले पतले पीस में काट के वॉश करने के लिए, और मैं अपने सिलबट्टे से पीस के मटर तैयार करेंगे। वैसे तो मिक्सर में भी कर लेते, आज लाइट नहीं है। तो ये मैंने दो बड़ा स्पून चम्मच ऑयल डाल दिया था और चुटकी भर हींग और वन टीस्पून हल्दी पाउडर, और इसमें मैंने पानी भी डाल दिया है कि अच्छे से मेरी हल्दी रोस्ट हो जाए। तो हल्दी तब तक भुन रही है और भी मैं मसाले ऐड करूँगी। तो देखिए इस तरीके से पानी अच्छे से ऐड कर देंगे कि अच्छे से हल्दी बनती रहे। तो इसमें मैं ऐड करूँगी half teaspoon chilli powder, red chilli, और हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और वन फोर टी स्पून गरम मसाला। गरम मसाला मैं कम ऐड करती हूँ, अपनी पसंद के अनुसार थोड़ा और भी कर लेते हैं, लेकिन मैं थोड़ा ही यूज करती हूँ। तो ये मसाले मेरे रोस्ट हो रहे हैं और मैं इसमें डाल रही हूँ आलू। तो आलू मेरे अच्छे से फ्राई होने तक दो तीन मिनट मैं इसमें फ्राई करूँगी, जो कि मसाला अच्छे से इसमें चिपक जाए। तो इधर मेरे आलू फ्राई हो रहे हैं। तो प्लीज़ मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक तो बनता ही है। अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाना। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो। तो मैंने इसमें मटर ऐड कर दी है और मैं इसमें ऐड करूँगी डेढ़ गिलास पानी।
तो मैं इसमें मटर को अच्छे से चलाऊँगी, उसके बाद पानी ऐड करूँगी। तो मटर को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसमें डेढ़ गिलास पानी मिलाऊँगी और देखती हूँ कि मेरा घोल कैसा बन के तैयार हुआ है। कम से कम इसे पंद्रह मिनट तक अच्छे से मीडियम एंड लो फ्लेम पे अच्छे से तैयार होने देंगे सब्ज़ी को। तो ये डेढ़ गिलास पानी मेरा पहुँच चुका है। तो देखिए मेरी सब्ज़ी अभी इस तरीके की है और इसे अच्छे से चलने देंगे। और मैंने इसमें वन टीस्पून नमक ऐड किया है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। तो इसमें ढक के रख दूँगी और मैंने छः सात मिनट के बाद इसको फिर से चला के देखा है। गैस को मैंने मीडियम फ्लेम पे कर दिया था। अब मैं इसको गैस को लो फ्लेम पे कर दूँगी। तो अभी सब्ज़ी मेरी अच्छे से तैयार नहीं हुई है। तो आप भी एक बार चला के देखना। तो देखो अभी मेरी सब्ज़ी इस तरीके से एकदम तैयार हो चुकी है। तो आइए आप भी देखते हैं और खाने के लिए हो जाइए तैयार। तो एकदम देखिए कितनी टेस्टी देखने में भी लग रही है। तो इसे राइस और चपाती के साथ अच्छे से हम खा सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। तो आप भी बनाना और खाना और बताना मत भूलना। Bye bye.